कालू कौवे की उम्र 80 साल हो गई थी, मगर अभी तक उसकी शादी नहीं हुई थी। वो हर रोज अपने घर से अपने लिए किसी कौवी की खोज में निकलता, परंतु जो कौवी भी उसे देखती उसे रिजेक्ट कर देती थी।
कहाँ हो तुम, कहाँ हो मेरे सपनों की शहजादी, तुम कहाँ हो?
कालू कौवा ऐसे गुनगुनाता हुआ जा रहा था कि उसे एक कौवी बैठी हुई दिखती है। कालू कौवा वहां जाता है।
मेरा पक्का लकड़ियों का बना हुआ घर है और मेरे पास एक साल तक का भोजन भी जमा है। मुझे तेज हवा में उड़ना भी आता है और मैं जंगल में सबसे शक्तिशाली हूँ।
कौवे, तुम ये सब मुझे क्यों बता रहे हो?
अभी तक कंवारा हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी?
ये सुनकर वो कौवी हंसने लगती है। <laughs> चाचा जी, मेरे तो तीन बच्चे हैं और मेरा पति तुमसे भी ज्यादा शक्तिशाली है और अमीर भी। जाओ कोई और कौवी ढूंढो। निराश होकर कालू कौवा वहां से चला जाता है और सारा दिन थक हार कर वापस घर आ जाता है। तुम बहुत हैंडसम हो, तुम्हारे जैसे कौवे की खोज में तो मैं कब से फिर रही हूँ, मगर तुम्हारी चोंच थोड़ी बड़ी है, मुझे तो छोटी चोंच वाले कौवे पसंद है।
कटवा दूंगा मैं अपनी आधी चोंच लोहार से कटवा दूंगा, मैं कटवा दूंगा।
ऐसे शोर करता हुआ कालू कौवा नींद से जाग जाता है।
फिर वही सपना, ये तो सपना था, ना जाने सपने सच्चे क्यों नहीं होते। मेरा तो इन सपनों से विश्वास ही उठ गया है, जो भी सपना आता है सब झूठ होता है।
आखिरकार कालू कौवे की किस्मत जाग जाती है। एक कौवी उसे पसंद कर लेती है। मेरा नाम गोरी है और मैं हर रोज इसी झरने पर आती हूँ।
मैं कालू हूँ, उम्र थोड़ी ज्यादा है। वो ऐसा है ना कि तुम बहुत देर से मिली हो, मैं कब से तुम्हारे जैसी सुंदर कौवी की खोज में था। क्या तुम मुझसे शादी करोगी?
उम्र से क्या लेना देना, अगर तुम मुझे सोने के झुमके ला कर दोगे तो मैं तुमसे शादी कर लूंगी।
पक्का? सच बताओ, अगर मैं तुम्हें सोने के झुमके ला दूं तो तुम करोगी शादी मुझसे?
हाँ, क्यों नहीं, मुझे बचपन से ही सोने के झुमके लेने का बहुत शौक है।
तो फिर तुम शादी की तैयारी करो, मैं एक दो दिन में ही सोने के झुमके ला दूंगा तुम्हें।
कालू कौवा आज बहुत खुश था। वो खुशी खुशी वापस जा रहा था और सोच रहा था कि अब उस कौवी के लिए सोने के झुमके कहाँ से लाए।
कालू कौवा चिड़िया के पास जाता है।
चिड़िया चिड़िया बधाई हो, मुझे कवि मिल गई है। मुझे शादी करने के लिए एक बहुत ही सुंदर कवि मिल गई है।
कौवे भैया, ये तो बहुत खुशी की बात है। वो कौवी कहाँ रहती है?
वो वो झरने के पास रहती है। चिड़िया, मैंने उस कवि के लिए सोने के झुमके बनवाने हैं। क्या तुम्हारे पास कोई अच्छा सा डिजाइन है? मैं सोच रहा हूँ कि ऐसे झुमके बनवाऊं जो मेरी होने वाली पत्नी को देखते ही पसंद आ जाएं।
कौवे भैया, तुम तो जानते हो मेरे पास ये सब कहाँ से आएगा। हाँ, लूसी कबूतरी के पास है सोने के झुमके, तुम उसका डिजाइन देख लो, हो सकता है वो तुम्हें पसंद आ जाए। ये सुनकर कौवा खुश हो जाता है।
मैं अभी जाता हूँ, मैं अभी लूसी कबूतरी के पास जाता हूँ।
फिर कालू कौवा लूसी कबूतरी के घर जाता है।
लूसी, मुझे चिड़िया ने बताया है तुम्हारे पास सोने के झुमके हैं, मैं वो डिजाइन देखना चाहता हूँ।
क्या कौवे भैया, शादी तो नहीं करने वाले तुम?
हाँ हाँ, कल मुझे एक कौवी ने पसंद कर लिया है, मैं उसके लिए सोने के झुमके बनवाना चाहता हूँ।
फिर लूसी अलमारी से अपने सोने के झुमके निकालकर कालू कौवे को दिखाती है।
ये झुमके तो बहुत सुंदर हैं, मैं भी अपनी होने वाली गोरी कौवी पत्नी के लिए ऐसे ही झुमके तैयार करवा लेता हूँ, उसे ये डिजाइन जरूर पसंद आएगा।
कालू कौवा अपने घर चला जाता है और जाकर सोचने लगता है कि कैसे लूसी के झुमके चोरी करे। दूसरे दिन कौवा नदी किनारे बैठा हुआ था कि कबूतर और कबूतरी कहीं जा रहे थे। कौवा उनसे पूछता है,
कबूतर और कबूतरी, तुम कहाँ जा रहे हो? यार कौवे, मेरी बहन कई दिनों से बीमार है, हम उसे देखने जा रहे हैं। शाम तक आ जाओगे क्या?
नहीं कालू भैया, अगर शाम हो गई तो हम कल आएंगे, सफर दूर का है, हम थक जाएंगे ऐसे।
हाँ हाँ, वैसे भी आजकल के हालात ठीक नहीं हैं, शाम होते ही डाकू पक्षी लूटने लगते हैं।
कबूतर और कबूतरी चले जाते हैं और कौवा उछलने लगता है।
लूसी के कानों में झुमके नहीं थे, इसका मतलब वो झुमके घर में रखकर जा रही है।
जैसे ही रात होती है, कालू कौवा लूसी कबूतरी के घर जाता है और खिड़की के रास्ते वो घर के अंदर घुस जाता है।
कहाँ है, कहाँ है वो अलमारी? हाँ वो रही।
कौवा कबूतरी की अलमारी खोलता है और उसके झुमके उठा लेता है और वहाँ से भाग जाता है। वो अपने घर जाकर झुमके एक संदूक में छुपा देता है और सो जाता है। दूसरे दिन कबूतर और कबूतरी भी आ जाते हैं। अलमारी में अपने झुमके ना देखकर लूसी कबूतरी रोने लग जाती है। पति जी, पति जी, मेरे झुमके, मेरे सोने के झुमके अलमारी में नहीं हैं।
ये तुम क्या कह रही हो? ऐसा कौन कर सकता है? किसी को क्या खबर कि अलमारी में झुमके हैं?
कल कालू कौवा आया था मेरे झुमकों का डिजाइन देखने।
वो कौवा, वो तो एक नंबर का चोर है, मगर अब वो कौन सा मानेगा। मैं अभी जाता हूँ।
कबूतर जल्दी से कालू कौवे के पास जाता है।
यार कालू, अगर तुमने लूसी के झुमके चुराए हैं तो चुपचाप बता दो, वरना मैं पुलिस को बताऊंगा।
कालू कौवा जोरों से रोने लग जाता है।
कबूतर कबूतर यार, मैं ऐसा क्यों करूंगा? लूसी बहन है मेरी, मैं क्यों चुराऊंगा उसके झुमके? मैं तो बस डिजाइन देखने गया था, मेरा विश्वास करो। तो फिर ये चोरी कौन कर सकता है?
पूरे जंगल में बात फैल जाती है। कौवा भी चुपके से संदूक से झुमके निकालता है और एक रुमाल में बांधकर अपनी होने वाली पत्नी गोरी कौवी की तरफ जाता है।
मैंने कर लिया, मैं ले आया। देखो देखो सुंदर कौवी, मैं तुम्हारे लिए सोने के झुमके ले आया हूँ।
सच? क्या ये सोने के हैं?
तो और क्या, चाहो तो सुनार से चेक करवा लो, मगर अभी तुम इन्हें अपने कानों में ना पहनना, दूसरे पक्षी देखकर चलेंगे।
झाड़ियों में बैठा हुआ मिट्ठू तोता ये सब देख रहा था।
ये ये झुमके तो लूसी के हैं, मैं अभी जाकर लूसी को बताता हूँ।
मिट्ठू तोता जल्दी से भागता है।
लूसी लूसी, तुम्हारे झुमके कालू कौवे के पास ही हैं। मैंने अभी अभी देखा, कालू कौवे ने वो झुमके झरने पर अपनी होने वाली कौवी को दिए हैं।
सुंदर कौवे जी, तुम बहुत अच्छे हो, हम कल ही शादी कर लेंगे, तुम चिंता ना करो। अब मेरी और तुम्हारी शादी समझो पक्की हुई। आधी रात को कबूतर पुलिस साथ लेकर झरने पर रहने वाली कौवी के घर जाता है।
दरवाजा खोलो, दरवाजा खोलो, जल्दी करो।
इस समय कौन होगा? कौन दस्तक दे रहा है? गोरी कौवी दरवाजा खोलती है।
कहाँ है वो सोने के झुमके, कहाँ है? जल्दी दो वरना बहुत मार पड़ेगी तुम्हें।
क, क, कौन से झुमके?
तुम ऐसे नहीं मानोगी।
ना ना, मुझे मारना ना, ये ले, ये रहे वो झुमके, मगर मुझे ये झुमके कालू कौवे ने दिए थे। फिर पुलिस उस कौवे को साथ लेकर कालू कौवे के घर जाती है और उसे भी पकड़ लेती है।
पुलिस पुलिस, अगर मुझे पकड़ना ही है तो इस कौवी को भी मेरे साथ ही जेल में डालो। मैंने झुमके इसी के कहने पर चुराए थे।
फिर पुलिस कौवे और कौवी दोनों को जेल में डाल देती है।
गोरी गोरी, क्या अब जेल से बाहर जाकर तुम मुझसे शादी करोगी?
मगर शर्त वही है, मुझे सोने के झुमके लेकर दोगे तो फिर ही करूंगी तुमसे शादी।
इसका मतलब हमें शादी जेल में ही कर लेनी चाहिए।
प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद। कालू जी, मैंने अपना भोजन खा लिया है, तुम भी खा लो।
मेरे हिस्से का भोजन रख दो, मैं सुबह नाश्ता करने के बाद दाना लेने जाऊंगा।
कालू कौवा अपनी पत्नी गोरी कौवी से ऐसे कहता है और फिर वो दोनों पति पत्नी सो जाते हैं।
सुबह हो जाती है। गोरी कौवी कालू से पहले उठ जाती है। मैं ये कालू जी के हिस्से का भोजन भी खा लेती हूँ। कालू तो जंगल से ढूंढ कर दाना खा ही लेगा। ऐसे सोचते हुए गोरी कौवी अपने पति के हिस्से का भोजन भी खा लेती है। कालू कौवा भी उठ जाता है।
मेरा भोजन कहाँ है गोरी?
कालू जी, मुझे भूख बहुत लगी हुई थी, मैंने वो भोजन खा लिया है।
खा लिया है, मुझे भूख बहुत थी। तेरा पेट तो कोई पुराना कुआं है जो भरता ही नहीं है। अपना भी खा लेती हो और मेरे हिस्से का भोजन भी खा लेती हो।
वाह जी वाह, शक्ल देखी है अपनी बुड्ढे। सभी के पति अपनी पत्नियों के लिए भोजन लेकर आते हैं, तुम तो मुझे खाता हुआ देख ही नहीं सकते।
मैं बुढ़ा हूँ तो तू भी जवान नहीं है, तेरे पंख भी सफेद होने लगे हैं। <laughs>
ऐसा कहते हुए कालू कौवा घर से निकल जाता है। गोरी कौवी नदी के पास एक पेड़ पर बैठी हुई थी। नदी के पास तोता और तोती भी बैठे हुए थे।
तू मेरी तोती, सुंदर सी तोती।
तू मेरा तोता, सुंदर सा तोता।
हरियाली लो, ये अमरूद तुम खा लो।
नहीं नहीं पति जी, मेरा पेट भर गया है। गोरी कौवी तोते और तोती को प्यार से बातें करता हुआ देखकर जल जाती है। एक मेरा पति कालू है कि कभी मुझसे ऐसे प्यार से बातें नहीं करता, और ये तोता इस बड़ी चोंच वाली तोती से कैसे प्यार भरी बातें कर रहा है। मिट्ठू जी, मैं घर जा रही हूँ, आप भी जल्दी घर आ जाना, और हाँ, आते हुए मेरे लिए गुलाबी रंग की लिपस्टिक लेते आना। हरियाली तोती वहाँ से चली जाती है। गोरी कौवी तोते के पास आती है। मिट्ठू मेरे प्यारे भाई, तू इतना सुंदर है और तेरी ये पत्नी, इसकी चोंच देखी है कितनी बुरी है। तू जवान और वो बुढ़ी तोती है।
गौरी जो भी है, है तो वो मेरी पत्नी ना।
चंबेली तोती मेरी सहेली है, उसके पंख लाल रंग के हैं। अगर तुम कहो तो मैं तुम्हारी बात करवा सकती हूँ उस तोती से। ऐसा कहते हुए गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है और तोता सोचों में गुम हो जाता है। मिट्ठू जी, मेरी लिपस्टिक लाए हो क्या?
तुम्हारे खर्चे मैं नहीं पूरे कर सकता, अपनी माँ से कहो वो लाए तुम्हारे लिए गुलाबी लिपस्टिक। वैसे भी तुम्हारी चोंच जितनी बड़ी है, लिपस्टिक लगाकर भी चुड़ैल ही लगती हो तुम।
मिट्ठू जी, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो?
हरियाली, मैं अब और तुम्हारे साथ नहीं रह सकता, जाओ तुम अपनी माँ के पास चली जाओ।
अगर मैं चली गई तो कोई दूसरी तोती तुम्हारी बात नहीं पूछेगी।
जाओ जाओ, तुम मेरी जान छोड़ दो।
हरियाली गुस्से में अपनी माँ के घर चली जाती है। मिट्ठू एक अच्छा तोता था, मगर था तो एक मर्द तोता। वो गोरी कौवी की बातों में आ जाता है और चंबेली तोती के ख्वाब देखने लगता है।
हरियाली तोती को रास्ते में गोरी कवि मिलती है। हरियाली, कहाँ जा रही हो? मिट्ठू ने मुझे घर से निकाल दिया है। हरियाली, आजकल मिट्ठू किसी चंबेली तोती के पीछे लगा हुआ है। कल मैंने उसे उस लाल रंग की तोती से बातें करते हुए भी देखा था। मैं भी अब अपनी माँ के घर में ही रहूँगी। जब तक मिट्ठू की अकल ठिकाने नहीं आ जाती, मैं वापस नहीं आऊँगी। हरियाली चली जाती है। <laughs> वाह रे गोरी, एक ही दिन में पति और पत्नी की लड़ाई करवा दी। बहुत सुकून मिलता है मुझे जब ऐसे पक्षियों की आपस में लड़ाई होती है। आज लगता है मैं हवाओं में हूँ, आज इतनी खुशी मिली है, ला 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 ला। ऐसे गीत गाती हुई गोरी आगे बढ़ती है। फिर दूसरे दिन तोता गोरी के घर की तरफ जाता है। दरवाजा खुला था। मिठू तोता सीधा अंदर चला जाता है। ना मुझसे दाना ला होता है और ना ही घर के काम होते हैं, ये सब तुम ही करोगे।
तो फिर ऐसी पेटू पत्नी की मुझे जरूरत नहीं है।
गोरी, गोरी, मैं तुमसे कोई बात करने आया हूँ। चुप कर जाओ ए मिट्ठू, अभी मेरा मूड ठीक नहीं है।
काली शक्ल वाली, कब तू मरेगी और कब मेरी जान छोड़ेगी?
अगर मैं काली हूँ तो तू? तोता फिर से बोलता है।
गौरी, मैं चंबेली से मिलना चाहता हूँ।
कौन? तेरी माँ चंबेली? चल भाग यहाँ से, मैंने एक बार कहा ना कि मेरा मूड ठीक नहीं है।
वही चंबेली जिसकी बात कल तुमने नदी पर मुझसे की थी। मैंने तो अपनी पत्नी को भी घर से निकाल दिया है।
एक बार कहा ना, भाग यहाँ से, चल भाग। शर्मिंदा होकर मिट्ठू तोता वहाँ से चला जाता है।
ये गौरी की बच्ची ने मुझसे क्या करवा दिया? मेरा हंसता बसता हुआ घर मेरे ही हाथों से उजाड़ दिया। बुरा किया मैंने, बहुत बुरा किया हरियाली को घर से निकाल कर।
मिट्ठू तोता ऐसे सोचते हुए चिड़िया की तरफ जाता है। मिट्ठू तोता चिड़िया को सारी बात बताता है।
चिड़िया, मैं गोरी कवि की बातों में आ गया था, तुम किसी तरह मेरी हरियाली मुझे ला दो। उस गंदी कवि ने मेरी और हरियाली की लड़ाई करवा दी।
मिट्ठू, तुम्हें गोरी की बातों में नहीं आना चाहिए था। अब तुम चलो मेरे साथ, मैं जाकर बात करती हूँ हरियाली से। फिर चिड़िया और मिट्ठू वहाँ से उड़ते हैं। रास्ते से मिट्ठू तोता अपनी पत्नी के लिए लिपस्टिक लेता है और मिठाई लेता है।
तुम तुम यहाँ क्यों आए हो? जाओ उस चंबेली तोती के पास जाओ,
मुझे गोरी कवि ने सब बता दिया है। हरियाली शांत हो जाओ, ये सारा किया धरा उस गोरी का ही तो है। उसने तुम दोनों में लड़ाई करवाने के लिए मिट्ठू से भी झूठ बोला और तुमसे भी झूठ बोला।
तेरी कसम हरियाली, मैं किसी चंबेली तोती को नहीं जानता। गोरी ने हमारी लड़ाई करवाने के लिए ये सारी कहानी बनाई है। ये ले, मैं आपके लिए लिपस्टिक भी लेकर आया हूँ।
फिर हरियाली तोती मान जाती है और मिट्ठू के साथ चली जाती है।
मैंने तो गुस्से में मिट्ठू को यहाँ से भगा दिया, कहीं वो हरियाली को वापस ना ले आए। अभी तो मैंने बहुत कुछ करवाना है उस मिट्ठू के हाथों से। मैं अभी मिट्ठू के पास जाती हूँ। गोरी कौवी उड़ती है और मिट्ठू तोते के घर जाती है। वो दरवाजे पर दस्तक देती है। मिट्ठू दरवाजा खोलता है।
तुम तुम यहाँ क्यों आई हो?
मेरे मिट्ठू भाई, मैं गुस्से में थी, इसलिए मैंने तुम्हें डांट दिया। चलो मैं तुम्हें चंबेली से मिलवाती हूँ।
तुम रुको, मैं अभी आता हूँ।
मिट्ठू तोता घर जाता है।
हरियाली, गोरी आई है, उसे उसके किए की सजा देने का वक्त आ गया है।
फिर हरियाली तोती और मिट्ठू तोता डंडा उठा लेते हैं और घर से बाहर जाते हैं। तो, तो, तोते, तुम क्या करने वाले हो?
मैं तुझे तेरे किए की सजा देने वाला हूँ।
फिर गोरी कौवी आगे आगे और तोता और तोती पीछे पीछे। ऐसे तोता और तोती गोरी कौवी को पूरे जंगल की सैर करवाते हैं और उसे पकड़कर उसकी खूब पिटाई करते हैं। ऐसे गोरी कौवी को उसके किए की सजा मिलती है। वो तोते और तोती को जुदा तो नहीं कर पाती, मगर कौवे और कौवे की लड़ाई कभी खत्म नहीं होती। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद।